हेलो स्टूडेंट, मैं उमेश पांडे आप सभी लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। अब की बार 90 पार के इस संकल्प को पूरा करते हुए आज की इस वीडियो में class tenth English UP board के Section B में पूछे जाने वाले एप्लीकेशंस को समझाया गया है। उम्मीद करता हूं आप लोग पूरी वीडियो देखोगे। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इसे सब्सक्राइब कर लोगे। हेलो स्टूडेंट, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में जैसा कि आप लोगों को बताया जा चुका है कि कुछ Application है जो बोर्ड की परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं, इन्हीं को ही एक्सप्लेन करना है आज मुझे। तो क्वेश्चंस किस प्रकार से आ सकता है, क्वेश्चंस आएगा an application to the principal, आपको एक Application लिखनी है टू the principal को ऑफ your college, inform करना है उन्हें हिम अबाउट your illness, अपनी बीमारी को, and requesting him to grant your leave of your absence, मतलब अपनी बीमारी को दिखाते हुए आपको अपनी अनुपस्थिति को बताना है और छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखना है। तो आपको कैसे लिखना है प्रार्थना पत्र, इसको थोड़ा सा समझा देते हैं कैसे लिखना है। सबसे पहले शुरुआत कहाँ से करनी है, आपको टू से करनी है। To the principal Saraswati Vidya Mandir, जो भी स्कूल होगा आपका, मॉडल हाउस लखनऊ। अब बात करते हैं इसके बाद ये जो हो गया कि किसको लिख रहे हैं आप, to the principal Saraswati Vidya Mandir model house Lucknow. Subject लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। सब्जेक्ट क्या है, Application फॉर sick leave, अर्थात बीमारी हेतु आप प्रार्थना पत्र लिखने जा रहे हैं, अनुपस्थिति क्यों है बीमारी के लिए। सर, या फिर अगर क्लास टीचर मैडम है तो यहाँ पर मैडम भी लिख सकते हैं, सर ओब्लिक मैडम करके। Most respectfully, most respectfully I beg to say that I have been suffering from fever since last night, मतलब आप पिछले दिनों बीमार हो गए थे, या फिर ये कह लें कि कल आप बीमार हो गए थे, जिस वजह से आप क्लास नहीं कर सकते हैं। So I can not attend the school, आप स्कूल अटेंड नहीं कर सकते हैं। I therefore request you to grant me leave from twelfth July nineteen to sixteen July two thousand nineteen. जो भी आपको लिखना है ट्वेंटी ट्वेंटी भी लिख सकते हैं, ये तो डेट आप पे डिपेंड है कि आप किस स्थिति में ये Application लिख रहे हैं। I am very thankful to you ये लिख देंगे। उसके बाद डेट डालेंगे जिस डेट में आपने सबमिट, सबमिशन किया है Application का। उसके बाद ध्यान देना स्टूडेंट, यहाँ पर ओबीडियंटली की स्पेलिंग आप लोग कई बार गलत करते हैं, तो यहाँ पर एक्स वाई जेड बोर्ड की परीक्षाओं में आप लोगों को सिंपल लिख देना है, अपना नाम नहीं लिखना है, एक्स वाई जेड ही लिख लेना है। क्वेश्चंस कई बार फोर, फोर डे, ये फाइव डेज़ के लिए भी आ सकते हैं, टेन डेज़ के लिए भी आ सकते हैं, फिफ्टीन डेज़ के लिए भी आ सकते हैं। तो ध्यान देना स्टूडेंट, अगर फोर डेज़ के लिए है तो आपको डेट मेंशन करनी पड़ेगी। सेकंड Application है, क्या है application, write an application to the principal of your college requesting him to issue your transfer certificate. तो transfer certificate और character certificate के लिए Application दोनों ही सेम होती है, बस आपको शब्दों का इस्तेमाल थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। जहां पर आप transfer certificate लिखते थे वहां पर character certificate लिखना पड़ेगा, बाकी सब कुछ सिंपल रहता है, सेम रहता है। देखते हैं, बात करते हैं क्या लिखना है आपको। To the principal Saraswati Vidya Mandir model house Lucknow, subject में लिख रहे हैं आप application for issuing transfer certificate, और या फिर लिख सकते हैं character certificate, कुछ भी लिख सकते हैं जो भी प्रश्न में पूछा गया हो, सर या फिर मैडम लिख सकते हैं। Most respectfully I beg to say that I have passed high school examination from your school.
आपकी स्कूल से मैंने क्लास टेंथ की परीक्षा पास कर ली है। Now my father has been transferred हो चुका है उनका सीतापुर में। फॉर फर्दर एजुकेशन आगे पढ़ाई के लिए I have to go to Sitapur, मुझे सीतापुर जाना पड़ेगा। Where I have to submit my transfer certificate along with my character certificate, और मुझे अपना चरित्र प्रमाण पत्र जिसके साथ मेरा transfer certificate भी सबमिट होगा विद्यालय में। अतः मैं आपसे निवेदन करता हूँ, so I therefore request you to please issue me a character certificate along with my transfer certificate. इसलिए मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि मुझे कैरेक्टर सर्टिफिकेट्स के साथ मेरा transfer certificate इशू करने की कृपा करें। I am very thankful to you. Date डाल देंगे जिस डेट में आप ये Application सबमिट कर रहे हैं। इसके बाद थर्ड Application जो इंपॉर्टेंट है, बोर्ड की परीक्षाओं में कई बार पूछी गई है, write an application to the principal of your school for fee concession, मतलब अपनी फीस शुल्क मुक्ति हेतु प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं। इसमें क्या लिखना है आपको, to the principal Saraswati Vidya Mandir model house Lucknow, Saraswati Vidya Mandir लिखना है, जो आपका स्कूल होगा वो आप लोग लिखेंगे। सब्जेक्ट आपको दिखाना है Application फॉर फीस कंसेशन को देखते हुए। सर या फिर मैडम जो भी क्लास टीचर हो, most respectfully I beg to say, ये भी लिख सकते हैं, I have to inform you that I belong to a very poor family, मतलब मैं ही गरीब फैमिली से बिलोंग करता हूँ। My father is a labourer है, एक लेबर के तौर पे कार्य करते हैं। He was या he is not able to pay my fees, और देने में सक्षम नहीं है, आपके विद्यालय की फीस देने में सक्षम नहीं है। I therefore request you to grant me full fees concession, और मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि मेरी पूरी शुल्क को माफ़ कर दिया जाए। अतः धन्यवाद इस बात का। I am very thankful to you, your obediently X Y Z. आप लोगों को सिंपल वैसे ही लिख देना है। ये लास्ट Application जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बोर्ड की परीक्षाओं में, ये भी पूछी गई है, ध्यान दें। Write an application to the principal of your school for leave to attend your sister's marriage और ब्रदर्स मैरिज, कुछ भी हो सकता है क्वेश्चन में, सिस्टर मैरिज भी हो सकती है और ब्रदर्स मैरिज भी हो सकती है, एल्डर ब्रदर मैरिज भी हो सकती है। बस ध्यान देना है, जो शब्द दिया हो, जो वर्ड दिया रहा हो, वही आपको अपनी Application में लिखना है। ध्यान देने वाली बात यही है। शुरू करते हैं। To the principal Saraswati Vidya Mandir model house Lucknow. Subject में आप लोगों को सिंपल लिखना है application for leave to attend my sister's marriage. Sister's marriage को अटेंड करने के लिए मैं छुट्टी हेतु प्रार्थना पत्र देना चाहता हूँ। Sir, I most respectfully I have to inform you that the marriage ceremony of my elder sister is going to held next week. अगले सप्ताह ही मेरी बहन की शादी है। Therefore you are requested to grant me leave for ten days. मुझे कृपा करके दस दिन की छुट्टी या अवकाश देने की कृपा करें, जो कि कब से कब तक है, टेन सितंबर टू नाइनटीन सितंबर। ध्यान रखना बच्चों, टेन से ट्वेंटी मत कर देना, टेन से नाइनटीन ही होगी। जब इसको आप काउंट करेंगे तो ये टेन डेज की लीव आप लोगों को मिल जाएगी। I am very thankful to you, your obediently. Simple वैसे ही लिख देना जैसे आपने पिछली सारी एप्लीकेशंस में डेट लिखी थी, बिल्कुल इसी तरह से आपको इसमें भी लिख देना है।
ये चार Application मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टूडेंट ध्यान दें, कई बार ये बोर्ड की परीक्षा में पूछे गए हैं, इसको अच्छे से तैयार कर लें। कहीं पर कोई कंफ्यूजन हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें, जिससे मुझे पता चले कि मैं वीडियो कैसी बना रहा हूँ, आप लोगों को समझ में आ भी रही है कि नहीं आ रही है। अगर चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब न किया हो तो स्टूडेंट इसे सब्सक्राइब कर ले और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए, लेटेस्ट जो वीडियो इससे रिलेटेड क्लास टेन से रिलेटेड या सिक्स सेवन एट जो भी क्लास से रिलेटेड आप लोग तैयारी कर रहे हैं उससे रिलेटेड वीडियो पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।